नमस्कार आईए सीखते हैं बाल रामकथा पर आधारित कुछ प्रश्णों के उत्तर सबसे पहला प्रश्ण है आयोध्या किस नदी पर स्थित है जानते हैं उत्तर है सर्यू आयोध्या सर्यू नदी के किनारे पर बसी है दूसरा प्रश्ण है राजा दशरत किसके पुत्र थे या राजा दशरत के पिता का क्या नाम था अज राजा अज दशरत राजा अज के पुत्र थे तीसरा प्रश्न राजा दश्रत को किस देवता के अशिर्वाद से पुत्र रत्नों की प्राप्ति हुए। तो किस देवता ने उनको आशिर्वाद दिया था? उत्तर अगनी देव. चौथा प्रश्न. लक्ष्मन की पत्नी का नाम क्या था? उर्मिला. भरत की पत्नी का नाम मांदवी. शत्रवन की पत्नी का नाम शृत कीर्ति. कितना सुन्दर नाम है? शृत कीर्ति. राजा दश्रत के महा मंत्री का नाम क्या था? सुमंत्र. उनका नाम था सुमंत्र. रां के वंगमन के कितने दिन बाद राजा दश्रत ने प्रान त्याग दिये राम को वनवास तो दे दिया लेकिन वो उनके वियोग में कुछ दिन भी जिन्दा नहीं रह सके तो कितने दिन के बाद प्रान त्यागे उन्होंने छटे दिन छटे दिन उन्होंने प्रान त्याग दिये कई केई, भरत की मादा केकई मैं, लास्ट प्रश्ण है, सीता को तपस्विनी के वेश में देखकर कौन आगब बुला हो गए, कि इन्हें इतना बुरा लगा कि वो तपस्विनी का वेश धारन किये हुए है, उत्तर है, वशिष्ठ मुनी, मुनी वशिष्ठ या वशिष्ठ म पुनी, तो आपिन प्रश्णों को पढ़िये, सुनिये और रमायन से समंध अपना ज्यान बढ़ाईए, धन्यवाद